अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नौफल अली है। मैं आपको basicelectronics के हवाले से थोड़ा सा गाइड करूँगा। अच्छा, मोस्ट बेसिक लेक्चर है, इसमें हम बेसिक तरीन बातें करेंगे electronics में जो यूज़ होनी है उस हवाले से। सबसे पहली चीज़ जो सबसे ज़्यादा यूज़ होती है वो होता है कम्बिनेशन ऑफ resistors. अच्छा, resistors की कम्बिनेशन की दो टाइप्स होती हैं, एक होती है सीरीज़ और दूसरी होती है पैरेलल। seriescombination और parallelcombination, इनको हमने आज बड़ी डिटेल से डिस्कस करना है कि कुछ इनकी हम examples देखेंगे और ज़्यादा हम इसको हम, आ, प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस भी इसकी कोशिश करेंगे कि कर लें, ज़्यादातर हम इसकी एग्जांपल देखेंगे। अच्छा, सीरीज़ और पैरेलल में दो बातें आपने याद रखनी है सर्किट बनाते वक्त। सीरीज़ कोई सा कम्बिनेशन मैं बना रहा हूँ, क्या देखें, ये एक रेजिस्टेंस है, इसको मैं कह लेता हूँ आर वन, और उसके कुछ फासले पे ये एक रेजिस्टेंस है, इसको मैं कह लेता हूँ आर टू, और ये एक अप्लाइड voltage है। सीरीज़ में सब ये दोनों मुझे किस तरह पता चलेगा कि ये सीरीज़ में है? एक आपने बात याद रखनी है, सी आर वन से are to की तरफ जाने का रास्ता एक हो, ये रास्ता है। इस साइड पर अगर वो आएगा तो ये चीज़ उसको बीच में काउंटर करेगी, ये voltage है, यानी यहाँ से यहाँ पे जाने का रास्ता सिर्फ एक है, वन पाथ आपने याद रखना है, वन पाथ, बस ये है सीरीज। होपफुली समझ आ गया होगा। और पैरेलल में मेरे पास, पैरेलल के अगर मैं डायग्राम बनाऊं, इसमें मेरे पास अगर ये रेजिस्टेंस आर वन है और एक ये रेजिस्टेंस मेरे पास आर टू है, यहाँ पे जाने के दो रास्ते हैं, आर वन से are to की तरफ जाने के दो रास्ते हैं, पहला ये रास्ता और दूसरा ये रास्ता, और यानी यहाँ से भी जा सकता है और यहाँ से भी जा सकता है, टू पाथ्स। इस तरह की कॉम्बिनेशन को हम कहते हैं parallelcombination. होपफुली बात समझ आ रही होगी। सीरीज में एक रास्ता होता है, पैरेलल में दो रास्ते होते हैं जाने के लिए। और आखिरी बात, फिर मैं इनके सॉल्यूशंस की तरफ जाऊंगा। सीरीज में मेरे पास, seriescombination में मेरे पास current सेम होता है, current सेम, और पैरेलल में मेरे पास हर में वे में मेरे पास voltage सेम होता है। बस ये आपने बात याद रखनी है, voltage सेम। अब मैं इसके कुछ सॉल्यूशंस की तरफ जाता हूँ, कुछ डायग्राम्स की तरफ जाता हूँ, कुछ इसकी, अ, फिर हम डिस्कस करते हैं इसको।
ये मेरा मोबाइल पे कोई नोटिफिकेशन आ गया, पता नहीं कौन सा किस चीज़ का, वीडियो ना डिस्टर्ब हो जाए। चलें जी। अच्छा, सीरीज़ की अगर मैं डायग्राम बनाता हूँ उसको कैसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले मैं सीरीज़ की बात करता हूँ, seriescombination की। इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है आर एन बराबर है R one plus R two plus R three, यानी सिंपल सॉरी आर इक्विवेलेंट, यानी इन सबको जमा करेंगे अगर यहाँ पे एन नंबर ऑफ रेजिस्टेंस लगी होगी। फॉर एग्जांपल इसको मैं सॉल्व करना चाहूँ तो एक ही बार में सॉल्व कर सकता हूँ। यहाँ पे जो भी मेरे पास R one, R two, R three, R four, इन सबको जमा करूँगा तो मैं एक रेजिस्टेंस बना लूँगा। वो क्या होगी मेरे पास, आर वन टू थ्री फोर मिसाल के तौर पर। और सेम इसी वे में, अ, ये सीरीज़ है, एक रास्ता, इनको सिंपली मैंने सम अप करके एक रेजिस्टेंस के फॉर्म में लिखना है, ठीक है। इसके ऑपोजिट यानी इसके उलट अगर मैं बात करूं तो वो parallelcombination है। पैरेलल को हम किस तरह करते हैं वो भी हम देख लेते हैं। <clears throat> पैरेलल को हम किस तरह सॉल्व करते हैं और किस तरह एडअप करते हैं। अच्छा, पैरेलल मैंने आपको बताया था दो रास्ते होते हैं, और मैं यहाँ पे चार कंबीनेशन बना लेता हूँ जी रेजिस्टेंस। ये आर वन है, आर टू है, आर थ्री और आर फोर। अच्छा, इसका फार्मूला ये होता है, इसका ये फार्मूला होता है <clears throat> कि मेरे पास आर एन, अगर मैंने आर इक्विवेलेंट फाइंड करना है तो इसका फार्मूला क्या होता है, one over R one plus one over R two plus one over R three plus up to one over R N, जितनी मेरे पास रेजिस्टेंसेस हैं, ठीक है। इसके बाद मैं मिक्स की तरफ आऊँगा, थोड़ा सा कम्प्लेक्स को सोल्यूशन की तरफ आऊँगा। इन सब का आपने एलसीएम लेना, एंड पे जो आंसर आता है उसको उल्टा देता हूँ तो मेरे पास आर इक्विवेलेंट निकल आता है। ये सीरीज़ थी और, अ, ये सॉरी ये पैरेलल थी, इससे पीछे सीरीज़ थी। अब मैं सर्किट सोल्यूशन की तरफ जा रहा हूँ कि अगर सर्किट में मेरे पास दोनों, अ, इकट्ठी हों तो मैं उनको किस तरह सॉल्व करता हूँ। Example वन, अच्छा, ये मेरे पास एक रेजिस्टेंस है आर वन और ये मेरे पास रेजिस्टेंस है are to और ये मेरे पास एक रेजिस्टेंस है आर थ्री, ये रेजिस्टेंस है आर फोर। अच्छा, इसको अगर मैंने सॉल्व करना हो, एक रेजिस्टेंस बनानी हो, सीरीज़ के लिए तो बहुत सिंपल था, सबको एडअप कर दिया, पैरेलल के लिए भी सिंपल था, मैंने एलसीएम लिया, सबको एक साथ सॉल्व कर लिया। लेकिन जब मिक्स हो, मिक्स के केस में मिक्सचर सा बनाओ, तो तब मैं पहले जो दो सीरीज़ में है उनको एडअप करूँगा। यानी ये अगर मेरे पास first व्यू है तो इसका सेकंड स्टेप क्या होगा, सॉरी इसका first, ये first व्यू है इसका क्वेश्चन का, ये ऐसे है मेरे पास सर्कल फॉर्म में, तो इसका first स्टेप क्या होगा सोल्यूशन का, first स्टेप ऑफ सॉल्यूशन, मैं ये दो मुझे नज़र आ रहे हैं, ये सीरीज़ में है। Are to से मैंने अगर आर फोर की तरफ जाना है तो ये एक रास्ता है, ये भी सारे सीरीज़ में है। <clears throat> Are to से मैंने आर फोर की तरफ जाना है तो एक ये रास्ता है और दूसरा रास्ता ये है, लेकिन इसके रास्ते में ये वाली मेरे पास रेजिस्टेंस है, इसलिए ये दोनों आपस में, आ, से, ये दोनों आपस में, ये इनको पहले सॉल्व कर लेता हूँ, वो फिर मैं बताने लगूंगा तो आप थोड़ा सा कम्प्लेक्स फील करेंगे। फ़िलहाल मैं इनको सॉल्व कर लेता हूँ, इनका आपस में एक रास्ता है, यानी <clears throat> common है। यहाँ से ये जाएगा तो ये वाली रेजिस्टेंस इसको काउंटर करेगी, यहाँ से अलबत्ता इसको यही रेजिस्टेंस मिलेगी। तो इसका first स्टेप कैसे होगा डायग्राम का, आर वन को मैंने ऐसे ही रहने दिया इस वाली को, उसके बाद ये मेरे पास are to है, इसको भी ऐसे ही रहने दिया, इन दोनों को मैंने सॉल्व कर लिया, ये सीरीज़ है, इनको मैंने सॉल्व कर लिया, ये क्या बन गया आर। सोल्यूशन मैं बताऊंगा, सॉल्व करके भी बताऊंगा, अभी मैं जस्ट समझाने के लिए डायग्राम्स इजी से इजी वे आपको बता रहा हूँ। आर थ्री फोर, इनको मैंने सिंपल ऐसे ही ऐड कर लिया, आर सीरीज़ का जो मेथड था R three plus R four, इस तरह ये थ्री फोर बन गया। अच्छा, अब मैं देख रहा हूँ कि ये दोनों are to और आर थ्री फोर, यानी जो इन दोनों का सोल्यूशन थे रेजिस्टेंस, ये दोनों पैरेलल में हैं। एक ये रास्ता है यहाँ से जाने का और एक ये रास्ता है जाने का। तो मैंने आपको बताया था जब दो रास्ते होंगे तो तब वो उन पैरेलल फॉर्म बनेगी। बात समझ आ रही कि नहीं आ रही? तो इनको मैं सॉल्व करके एक और <clears throat> resistance बना लूँगा, यानी इसका नेक्स्ट स्टेप कैसा होगा, इसी का आगे, यानी मैंने इन दोनों को सॉल्व किया। आर वन अभी भी वैसे ही है स्टिल, और इनको मैंने सॉल्व किया आर टू थ्री, ये पैरेलल वे से सॉल्व हो गई, यानी R two plus R three four. इनको जब मैं ऐसे सॉल्व कर लूँगा तो ये मेरे पास क्या बन जाएगा, आर टू थ्री फोर। अब ये दोनों मेरे पास सीरीज वे में है, क्योंकि यहाँ पे दूसरा रास्ता नहीं, यहाँ पे voltage लगा होगा। तो फिर मैं इनको नेक्स्ट स्टेप में, यहाँ तक समझ आ गया होपफुली, इन दोनों को मैं पैरेलल सॉल्व करने के बाद अगला स्टेप क्या होगा, <clears throat> इन दोनों को मैं सीरीज वे में सॉल्व कर लूँगा, मेरे पास टोटल रेजिस्टेंस निकल आएगी। टोटल रेजिस्टेंस इन दोनों को सीरीज में सॉल्व करूँगा सिंपल ऐसे जैसे R one plus R two three four, simple R one two three four. जो voltage दिया होगा, जो current होगा, उसके अकॉर्डिंग मैं फाइंड कर लूँगा। अभी वो सारा voltage और current को डिस्कस करूँगा, करूँगा, बार बार कह रहा हूँ। फिलहाल जस्ट मैं आपको रेजिस्टेंस को सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखाना बता रहा हूँ। अगर स-, अ, मेरे पास सर्किट में ढेर सारी रेजिस्टेंस हों तो उनको किस तरह एडअप करके एक रेजिस्टेंस बनाना है, तो अभी जस्ट वो हम डिस्कस कर रहे हैं। मेरा ख्याल अब आपको रेजिस्टेंस का काफ़ी हद तक समझ आ चुका होगा। हम आखिरी मिसाल करते हैं आ, <clears throat> ये कम्प्लेक्स सर्किट की, उसके बाद हमारा आज का काम ख़त्म हो जाएगा। फिर नेक्स्ट ट्यूटोरियल में आप मुझे बताइएगा आपको क्या कैसा लगा ट्यूटोरियल, इस ट्यूटोरियल को देखने के बाद, और कौन से टॉपिक्स हैं जो आपको चाहिए वो मैं गाइड करूँ। ये थोड़ा सा कम्प्लेक्स सर्किट होगा। सेकंड एग्जांपल, अच्छा जी, सेकंड स्कूल होता तो मैं कहता इंक भर के लाओ, यहाँ पे <laughs> कोविड की वजह से स्कूल्स वगैरह भी बंद हैं, बच्चों को यहीं से ही गाइड कर रहा हूँ। अच्छा, अब ये कम्प्लेक्स सर्किट इस तरह है। ये मैंने एक रेजिस्टेंस बनाई आर वन, उसके बाद मैंने ये are to, उसके बाद मेरे पास यहाँ पे एक आर थ्री, और then मेरे पास अगर मैं इसको थोड़ा सा कम्प्लेक्स बनाता हूँ तो वो कैसी होगी, इस तरह करके, और then यहाँ पे एक रेजिस्टेंस। इन सबको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, गाइड करूँगा, वो आपने टेंशन नहीं लेनी।
और यहाँ पे सिंपल, और नेक्स्ट मेरी यहाँ पे। ये सर्किट अभी मुझे बहुत ज़्यादा कम्प्लेक्स दिख रहा है, अगर मैं इसको और थोड़ा सा कम्प्लेक्स बनाना चाहूँ तो ये ऐसे कर लेता हूँ। वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा इसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो। अब इन सब की नेमिंग कर देता हूँ जो आपको दी होंगी चीज़ें, आर वन जो इनकी वैल्यूज़ दी होंगी। मैं फ़िलहाल नेमिंग के ज़रिए नहीं कर रहा तो मैं ऐसे कर लेता हूँ, R two, R three, four, five, six, R six, R seven, R eight, R nine. अच्छा, अब मुझे सबसे पहले सबसे ज़्यादा आपने, अच्छा ये चलना इस तरह होता है लेफ़्ट से राइट, ये मैं बताना शुरू में भूल गया हूँ। आपने लेफ़्ट से राइट चलना होता है, लेफ़्ट टू राइट, आपने यहाँ से जाना होता है सॉल्व करते हुए। अब यहाँ पे मैं सॉल्व करने लगा हूँ, ये मुझे सबसे सिंपल नज़र आ रहे हैं, आर एट और आर नाइन, ये दोनों आपस में सीरीज़ हैं, यानी इस आर एट से अगर मैं नाइन की तरफ जाता हूँ या आर नाइन से एट की तरफ आता हूँ तो एक रास्ता है, दूसरी साइड पर इनको दूसरी सर्किट्स मिल रही हैं। तो इसका first स्टेप क्या है, ये as it is R one R two, चले मैं इसी को जस्ट सॉल्व कर लेता हूँ, इसी पार्ट को, ये सारा एज it is आ जाएगा, इसको ये लिख लेता हूँ, ऐसे लिख लेते हैं। इस पार्ट को मैं जस्ट सॉल्व करने लगा हूँ, आर सिक्स और ये मेरे पास आर सेवन, और उसके बाद मेरे पास यहाँ पे मैंने इन दोनों को सॉल्व करके इस जगह पे लिख लिया आर एट नाइन। होपफुली समझ आ रहा है आपको। यहाँ पे इन दोनों को सॉल्व कर लिया मैंने, बाकी सारा सर्किट आपने ऐसे बना लेना जैसे ऊपर वाला था। आर सिक्स को भी मैंने ऐसे ही रहने दिया, आर सेवन को भी ऐसे ही रहने दिया, R one two three four five ऐसे ही रहने दिया। आर एट और नाइन सीरीज में थे, इनको मैंने ऐसे सिंपल सॉल्व कर लिया, R eight plus R nine इस सॉल्व करके सीरीज एक ही रास्ता था। अच्छा, अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, उससे जो नेक्स्ट स्टेप है इसमें ये आर एट नाइन और आर सेवन को मैं सॉल्व करूँगा। यहाँ पे अब जगह थोड़ी पड़ गई है, first स्टेप मैंने किया था, इसको मैं अगर यहाँ पे करूँ थोड़ा सा, अच्छा आर इस स्टेप को अगर मैं सॉल्व करना चाहूँ, first स्टेप आप लोगों ने देख लिया, अंदाज़ा हो गया। अब मैं आपको बता रहा हूँ इसी को ही, इसी को ही नीचे ड्रॉ करूँगा और यहाँ पे थोड़ी सी मैं चेंजिंग कर देता हूँ।
आर, अ, यहाँ पे मैंने लिख दिया एट नाइन, इसको मैंने ऐसे ही रहने दिया, आर एट नाइन। अब आर सेवन और एट नाइन सॉल्व हो रहे हैं, इनका आपस में दो रास्ते हैं कि यहाँ से जाने के और एक वहाँ से जाने के लिए रेजिस्टेंस का। बात समझ आ रही है? तो इनको पहले मैं सॉल्व करूँगा। ये अगेन ऐसे ही रहेंगे सारे। सेकंड स्टेप है ताकि आपको आइडिया हो जाए। ये अब मैं सारा ही बना देता हूँ यार, ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर रहे, वीडियो का कुछ फ़ायदा हो बच्चों को। आर थ्री, आर फोर, ये आर फाइव है मेरे पास रेजिस्टेंस। उसके बाद R six as it is है, आर सिक्स। अच्छा, जब आप सॉल्व करते हैं ना तो उनमें से किसी की भी एक जगह पे आप लिख दिया करें रेजिस्टेंस को। आर सिक्स मेरे पास एज इट इज़ है, मैंने इसको रेज करके इसकी जगह पे लिख लिया, ये मुझे ज़्यादा सिंपल फॉर्म में लग रहा था। ये सेंट्रल लाइन को मैंने रेज कर दिया, यहाँ पे आ गया आर, अ, सेवन था और एट नाइन are, इनको मैंने ये दोनों पैरेलल थे, ये मैंने ऐसे सॉल्व किया। इधर आपको दिखा दूँ, मेरा ख्याल है लाइट पड़ रही है, हाँ लाइट पड़ रही है। R seven plus one over R eight nine, इनको ऐसे सॉल्व किया मैंने। उसके बाद यहाँ पे आपको लिख के दिखा दिया वन, अ, ये क्या हो गया, वन, अ, सेवन एट नाइन। किसी किस्म की कोई मुश्किल? अच्छा, वैल्यू जो आती है बाद में आपने उसको उल्टा लिया करना है, ताकि हम वन ओवर के फॉर्म में लिख रहे थे उसको, तो ये बात आपने ख्याल रखनी है। अब इस स्टेप के बाद ये दोनों सीरीज में आ गए हम, ये दोनों सीरीज में आ गए हैं, क्योंकि यहाँ से यहाँ पे जाने का एक रास्ता, सिक्स से सेवन एट नाइन की तरफ एक रास्ता, दूसरी तरफ आर फाइव या बाकी रेजिस्टेंस आ जाती हैं। तो इसी को मैं इस फॉर्म में लिख लेता हूँ। ये हो गया मेरे पास आर, अ, सेवन एट नाइन। अब अगेन थर्ड स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। थर्ड स्टेप मेरा दूसरा मार्कर मैं बनाता हूँ। थर्ड स्टेप मेरे पास, हाँ ये सही है, R one, R two, R three, आर फोर, यहाँ पे मेरे पास आर फाइव और यहाँ पे मेरे पास आर सिक्स सेवन एट नाइन। अच्छा, अब यहाँ पे इन दोनों फाइव से सिक्स की तरफ जाने के भी दो रास्ते हैं। अगर आप यहाँ पे भी लिखें तब भी इस तरह और इस तरह, ऐसे ज़्यादा सिंप्लीफाइड फॉर्म में लग रहा है। एक ये रास्ता है और एक ये वाला रास्ता है, तो इनको भी मैं पैरेलल सॉल्व करूँगा। One over R five plus one over R six seven eight nine. इनको सॉल्व करके मैं किसी की भी एक जगह पे लिख लेता हूँ। क्लियर है? मैं इस जगह पे लिखूँगा, यहाँ पे मैंने इनको सॉल्व करके लिख लिया। आ, हाँ, इसको सॉल्व किया था जब मैंने, तो ये मेरी यहाँ पे बन गई जगह, इस जगह पे मैंने ये दोनों पैरेलल हैं, इनको सॉल्व किया और ये मेरा बन गया इस तरह कुछ। इन दोनों को मैंने फाइव को सॉल्व किया और इसको सॉल्व किया, तो मैं इधर ही लिख लेता हूँ ये पूरा का पूरा। हम्म, फाइव सिक्स सेवन एट नाइन, इन दोनों को सॉल्व कर लिया। अगेन वही मेथड्स रिपीट होंगे सारे, लेकिन अब हमारी रेजिस्टेंस कम हो जाएगी। ये ज़रा नंबर बड़ा हो गया, R five six seven eight nine की जगह मैं लिख लूँगा अब आर ए, ये इसके बराबर है, आर ए के बराबर है। अच्छा, अब मैं ये दोनों फाइव, फोर और फाइव, इनके दो रास्ते हैं, एक इस जगह से और एक इस जगह से, तो इनको भी मैं पैरेलल सॉल्व करूँगा। One over R five plus one over R A. Hopefully R A पता चल गया होगा आपको। आर वन ऐसे ही आ जाएगी, are to भी ऐसे ही आ जाएगी, काफ़ी देर से ये ऐसे ही आ रही हैं। <laughs> होपफुली अगले कुछ स्टेप में सॉल्व हो जाएगी। आर थ्री, आर फोर, ये मैं फाइव की जगह लिख रहा हूँ। इन दोनों फोर और फाइव को मैंने, सॉरी फोर की जगह, हाँ फोर थी यहाँ पे, फोर और फाइव को मैंने सॉल्व किया तो मैं इसकी जगह लिख रहा हूँ R A plus four A यानी आर फोर ए, इनको सॉल्व किया। अब ये दोनों सीरीज़ में हैं, इनको जब मैं सॉल्व करूँगा तो ये नेक्स्ट स्टेप में मेरे पास कैसे हो जाएंगे। इन दोनों में से किसी भी एक जगह पे लिख दें, मेरा ख्याल है कि ये वाली जगह ज़्यादा सही रहेगी।
R three four A. अच्छा, और बाकी मेरे पास क्या थे, यहाँ पे आर वन थी, यहाँ पे are to है। अब are to और ये पैरेलल हैं तो इनको मैं कैसे सॉल्व करूँगा, one over R two plus one over R three four A, इस तरह पैरेलल सॉल्व करूँगा। आर वन को ऐसे ही रहने दूंगा, फिर मैं इसकी जगह पर लिख लेता हूँ इसको, ये क्या हो जाएगा जी, R two three four A और आर वन ऐसे ही। अब ये दोनों आपस में सीरीज हैं क्योंकि एक रास्ता है, तो इसका नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, लास्ट स्टेप है जी, बहुत देर बाद आर वन सॉल्व होने लगा, तो इसका स्टेप क्या होगा, simple R one plus R two three four A, यहाँ पे आर इक्विवेलेंट आ गई, यानी सबके सम अप आ गया मेरे पास। उम्मीद करता हूँ आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा, समझ आया होगा, थोड़ा थोड़ा सॉल्व करने का आइडिया हुआ होगा। तो नेक्स्ट स्टेप में मैं नेक्स्ट लेक्चर में मैं इसके सॉल्यूशंस आपको बताऊंगा, कुछ numericals के हवाले से, के वी एल के सी एल में एक आधे हम लोग, अ, ट्यूटोरियल्स देखेंगे। बहुत शुक्रिया। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें, स्पेशली university स्टूडेंट्स के साथ जिनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और वो मेरे चैनल को ग्रो अप करने में बहुत मदद दे सकते हैं। Thank you.